एक बार सब लोग कमेंट करके बता दीजिए कि हम सब लोग लाइव हो चुके हैं। फटाफट जल्दी से बता दीजिए कि हम सब लोग लाइव हो चुके हैं। ठीक है, कैसे भाई सब लोग? तो नमस्कार साथियों, मैं योगेश गुप्ता एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SSC Oliveboard पर। कैसे जल्दी से मुझे बता दीजिए कमेंट करके कैसे हैं सब लोग, ठीक है। तो देखो बच्चों, आज से हम लोगों की एक नई शुरुआत है। तो आज आप लोग वाले बैच को ज्वाइन करके लगातार मेरे साथ जीके जीएस को इंप्रूव कर सकते हैं। बैच क्या है मैं आपको बता दूं, देखो बहुत सीधी सी बात है, चाहे एसएससी हो या फिर रेलवे हो, एसएससी हो या फिर रेलवे हो, कोई भी परीक्षा में जीके जीएस का एक इंपॉर्टेंट रोल रहता है, है ना। मतलब ज्यादातर 90% लोगों की प्रॉब्लम जीके जीएस में ही आके अटकती है। मैं आपको बता दूं, मैं एक ऐसा बैच लेके आता हूं, मैं फिर से वही बात बोल रहा हूं कि मैं आपको जीके जीएस इंप्रूव करने के लिए ठीक 2 से 3 आपके 50 नए क्वेश्चन डेली आपको जीके जीएस के सॉल्व कराऊंगा। ये 50 क्वेश्चन तुम्हारे मिक्स होंगे। मिक्स का मतलब ये है कि ये 50 क्वेश्चन तुम्हारे ऐसे 50 क्वेश्चन हो रहे जीके जिसमें आपको दोस्त मेरे पॉलिटी के भी क्वेश्चन मिलेंगे, पॉलिटी के साथ साथ इसमें हिस्ट्री के भी क्वेश्चन मिलेंगे, हिस्ट्री के साथ साथ इसमें करंट के भी क्वेश्चन मिलेंगे, करंट के साथ साथ इसमें स्टैटिक जीके। स्टैटिक जीके का मतलब ये है कि बहुत सारे जो हमारे ब्रांड एम्बेसडर है, नई नई नियुक्तियां हैं, हैं, स्पोर्ट है, स्पोर्ट के साथ अवार्ड है, मतलब ये सारा का सारा पैटर्न रहेगा। और जैसा पैटर्न रेलवे पूछता है या एसएससी पूछता है, साथ साथ कह सकते हो कुछ क्वेश्चन हमारे साइंस के भी इन्वॉल्व रहेंगे। तो साइंस, पॉलिटी, इसके बाद आपका हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सबको मिला के, ज्योग्राफी भी छूट गया ऐड कर लीजिएगा, है, सबको मिला के 50 क्वेश्चन का एक सेट होगा जो आपके हर एग्जाम के लिए वैलिड है। मतलब आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, आप बेफिक्र होते ये वाला सेट मेरे साथ सॉल्व कीजिए, नई नई बातें आपको सीखने को मिलेगी। ओके, और आज से हमारा डे 1 है। डेली आपको जो पीडीएफ मिलेगी इसकी, वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी विद सोल्यूशन योगी फिजिक्स कॉन्सेप्ट, है ना। मैं भी टेलीग्राम चैनल को यहाँ पिन भी करा दूंगा, उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर पीडीएफ भी ढूंढने में किसी तरह की कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है ना। तो देखो ये मैसेज आ रहा है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, है ना। मैं एक बार कहूंगा टीम से कि इसको ऊपर पिन कर दे, ताकि जो है सारा तर जो बच्चे लास्ट में भी आए वो भी इसको देखते रहें, ठीक है। सबके लिए मैंने बताया ना, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, चाहे वो किसी भी एग्जाम में जीके जीएस पूछा जाता हो, चाहे वो सुपर टेट हो, यूपी टेट हो, सबके लिए।
उसके साथ साथ देखो जीके का ऊपर वाला सिस्टम हो गया दोपहर के दो बजे, और एक और क्लास है मेरे यूट्यूब पर अब स्टार्ट होने जा रही है, और ये क्लास वाकई में हिस्ट्री क्रिएट करेगी। मैं कैसा क्यों कह रहा हूँ, साइंस के बेहतरीन 1000 क्वेश्चन है ना, और ये 1000 क्वेश्चन मैं आपको डेली 50-50 के सेट में सॉल्व कराऊंगा। 50 अगर सेट 20 दिनों तक सॉल्व कराऊं तो देखो पूरे के पूरे 1000 क्वेश्चन होंगे, है ना। मैं आपको बता दूं इन 50 क्वेश्चन का जो सेट होगा ना, इसकी पीडीएफ भी आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। ऊपर देखिए टेलीग्राम चैनल है, आप जरूर एक बार ज्वाइन कर सकते हैं, है ना। उसके साथ साथ ये जो पीडीएफ रहेगी मेरे दोस्त, ये सोल्यूशन के साथ रहेगी। सबसे बड़ी बात है ये पीडीएफ किसके साथ रहेगी, सोल्यूशन के साथ। लेकिन इस बैच की जो टाइमिंग रहेगी वो शाम के सात बजे, शाम के सात बजे। तो दोपहर का दो बजे पूरा जीके स्पेशल है और शाम का सात बजे पूरा साइंस स्पेशल है। ओके, तो चलो भाई आज के पहले क्वेश्चन की शुरुआत की जाए। जल्दी से मुझे बता दीजिए, एक बार थम्स अप करके इशारा कर दो, फटाफट जल्दी से थम्स अप करके बता दीजिए। पहला क्वेश्चन शुरू किया जाए। अच्छा, शुरू करने से पहले आप सब लोग एक बार सेशन को शेयर भी कर दो दोस्त, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं दिया जल्दी से एक बार लाइक कर दो, फटाफट शेयर कर दीजिए ताकि मैक्सिमम लोड यहां पर आए। ठीक है, बिल्कुल। शुभम मिश्रा, दिव्यांशु, दिनेश, योगेश, वेरी गुड, दीपा। तो पहला क्वेश्चन शुरू किया जाए, ये लीजिए। तो आपके सामने आज का पहला क्वेश्चन जल्दी से देखिए और बताइए इस पहले क्वेश्चन का करेक्ट उत्तर क्या होना चाहिए। 50 क्वेश्चन भाई मिक्स रहेंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये क्वेश्चन कहां से आ रहा है, लेकिन रहेंगे मिक्स, बड़ा जबरदस्त क्वेश्चन हो रहे। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर पढ़िए भाई, जल्दी से बताइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सवाल में देखो ऐसा पैटर्न अब पूछा जाने लगा है, चाहे कोई भी एग्जाम हो, दो स्टेटमेंट दिए रहते हैं, पहला और दूसरा, और दोनों स्टेटमेंट को पढ़िए और मुझे बताइए कि कौन सा हमारा सही आंसर होगा। फटाफट जल्दी से शेयर कीजिए, बताइए इसका आंसर बताओ भाई सब लोग जल्दी से। तो उत्तराखंड की स्थापना 2 नवंबर सन 2000 में हुई थी, ये पहला स्टेटमेंट है। और दूसरा है उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी हैं। मैं आपको बता दूं उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी एकदम करेक्ट है, एकदम करेक्ट है। लेकिन जो बात लिखी है ना ये थोड़ा सा गलत लिखी। मैं आपको बता दूं उत्तराखंड की स्थापना 2 नवंबर को नहीं होती, उत्तराखंड की स्थापना 9 नवंबर सन 2000 में हुई थी। सन 2000 में तीन राज्य एक साथ बनाए गए थे, उसमें से एक था तुम्हारा छत्तीसगढ़, एक था तुम्हारा झारखंड है। ये सारे के सारे कह सकते हो सन 2000 में ही बनाए गए थे। ये उत्तराखंड की स्थापना 9 नवंबर में होती है, 2 नवंबर नहीं, इस बात को याद रखिएगा। तो इसका मतलब सर पहला वाला पार्ट टोटली गलत है, जबकि दूसरा वाला पार्ट एकदम सही है। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड के साथ जाएगा। बोलो भाई बात सबको क्लियर है? ईमानदारी के साथ बताओ, मजा आया कि नहीं आया है? उत्तराखंड में ध्यान रखना 24 जनवरी के दिन, 24 जनवरी के दिन सिर्फ एक दिन की, एक दिन की एक लड़की मुख्यमंत्री बनी थी, उसका नाम बता सकते हो? 24 जनवरी को पड़ता है दोस्त बालिका दिवस, और ध्यान रखना बालिका दिवस के अवसर पे उत्तराखंड की सरकार ने सृष्टि गोस्वामी का नाम याद रखिएगा। सृष्टि गोस्वामी वह लड़की थी जिसे एक दिन के लिए उत्तराखंड का मुख्यमंत्री बनाया गया था। ठीक है, उत्तराखंड को किस राज्य से काट के अलग किया गया? कहना उत्तर प्रदेश से काट के अलग किया गया था। बोलो भाई बात सबको क्लियर है ना?
तो इसका आंसर जो है ऑप्शन नंबर सेकंड के साथ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, कृष्णा कावेरी नदियां अक्सर आपको एग्जाम में कंफ्यूज करती हैं, हमेशा एग्जाम में कंफ्यूज करती हैं। देख लीजिए मेरे पास दो क्वेश्चन है कृष्णा कावेरी नदी से, आप मुझे बताइए इनमें से कौन सा उत्तर तुम्हारा सही होना चाहिए। फटाफट जल्दी से पढ़िए। ओके, थोड़ा एक बार लाइक कर दो। बिल्कुल सृष्टि गोस्वामी, शुभम मिश्रा, एके, दिनेश सोलंकी, एकदम सही है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या कहता है, फटाफट जल्दी से पढ़िए। एक बार थोड़ा सेशन को लाइक भी कर दो दोस्त। अरे हाँ बिल्कुल उत्तर प्रदेश से। कृष्णा कावेरी नदी का मुहाना आंध्र प्रदेश में है। मैं आपको थोड़ा बता दूं, ये जो कृष्णा नदी है ना, ये कृष्णा नदी निकलती है महाराष्ट्र से, ठीक है। तो कृष्णा नदी अगर कोई पूछे कहां से निकलती है, महाराष्ट्र से। लेकिन कृष्णा नदी गिरती कहां पर है जाके, कह देना दोस्त मेरे आंध्र प्रदेश में जाके गिरती, आंध्र प्रदेश। इसके नीचे पड़ती है कावेरी नदी। सर कावेरी नदी बताइए जल्दी से कहां से निकलती है, तो मुझे बताया ना कावेरी नदी कहां से निकलती है। कहना कावेरी नदी निकलती है दोस्त मेरे कर्नाटक से, कर्नाटक से। लेकिन कावेरी नदी गिरती है तुम्हारी तमिलनाडु में, तमिलनाडु से। दोनों गिरती भले ही बंगाल की खाड़ी में, बट आपकी कृष्णा नदी ध्यान रखना ये निकलती है महाराष्ट्र से और गिरती आंध्र प्रदेश में है। कावेरी नदी निकलती है कर्नाटक से और गिरती कह सकते हो तमिलनाडु में, बंगाल की खाड़ी में। तो कृष्णा और कावेरी नदी का मुहाना आंध्र प्रदेश में गलत है। मुहाना वो होता है जहां पर गिरती है। तो सर कृष्णा नदी का मुहाना तो आंध्र प्रदेश में है, मेरे कावेरी नदी का जो मुहाना है दोस्त मेरे वो तमिलनाडु में है। तो दोनों का मुहाना कह सकते हो आंध्र प्रदेश में नहीं है, गलत है। कृष्णा और कावेरी नदी महाराष्ट्र से निकलती है, नहीं सर गलत। देखो कावेरी नदी कर्नाटक से, कृष्णा नदी कहां से निकलती है, महाराष्ट्र से निकलती है। इसका मतलब ये हुआ कि ये दोनों पार्ट मेरे गलत है। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। ना तो पहला सही है और दोस्त ना तो दूसरा सही है। बोलो भाई क्लियर है ना। अच्छा अब मैं एक बात आपसे पूछना चाहूंगा, कृष्णा और कावेरी नदी के बीच का ये जो तट है, इस तट को भी एक नाम देते हैं, तो मुझे बताएगा कृष्णा और कावेरी नदी के बीच का जो तट है, इस तट का नाम क्या है? जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए। हाँ बिल्कुल दोनों राउंड है, तो कृष्णा और कावेरी नदी में कंफ्यूज मत होना, दोनों के लिए निकलना और गिरना बहुत पूछा जाता है, ठीक है। चलिए बताइए, कृष्णा कावेरी से कृष्णा तट का जो तट है, इस तट का नाम क्या है? जल्दी से मुझे फटाफट कमेंट करके बता दीजिए। Kumar Sanjay very good very good. हाँ ओके। काराकोरम बता रहे, काराकोरम हद है यार। मालाबार बता रहा है, मालाबार कैसे हो जाएगा भाई, है बताइए। कोंकण बता रहा है, अरे कोंकण मालाबार इधर था। केरल का ये जो तट कहलाता है, केरल का ये जो तट है दोस्त मेरे, केरल का इस तट को बोला जाता है मालाबार तट।
मालाबार तट, ठीक है, बोलो भाई। तो याला तट कहलाता है तुम्हारा कोरोमंडल, कोरोमंडल तट कहलाता है। ओके, नाम सारे याद कर लेना सारे तटों के, बिल्कुल। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए जल्दी से। फिरोज शाह कोटला मैदान का नया नाम बताओ जल्दी से। फिरोज शाह कोटला मैदान का नया नाम क्या है, फटाफट जल्दी से बताइए। हाँ, कोरोमंडल तट। ओके, तो पहले आप मुझे बताइए, इसका आंसर दो भाई, बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। फिरोज शाह कोटला मैदान की बात करते हैं तो सर इस मैदान पे ये एक क्रिकेट स्टेडियम है, इसकी स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने की थी। हालांकि ये स्टेडियम कहां पर है, कहना ये स्टेडियम सर दिल्ली में है, और इसी का नाम बदलते ध्यान रखना अरुण जेटली स्टेडियम कर दिया गया है। इसी का नाम बदल के अरुण जेटली स्टेडियम कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी है इस सवाल का सही आंसर। बोलो भाई, हाँ बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी। ओहो, ये लीजिए, कितना प्यारा सा क्वेश्चन। कौन सा राज्य, आंध्र प्रदेश, बिहार, कर्नाटक और इन सभी में कौन से राज्य में राज्यसभा की सीटें सबसे ज्यादा है, बताओ, इसका आंसर दो। हाँ बिल्कुल, तो राज्यसभा की जब भी कभी तुम्हें सीटों के बारे में पूछा जाएगा तो याद रखना सबसे ज्यादा सीटें तो तुम्हारी उत्तर प्रदेश में इकतीस, फिर महाराष्ट्र में, सर महाराष्ट्र में कितनी सीटें, ध्यान रखना महाराष्ट्र में है उन्नीस, फिर इसके बाद तमिलनाडु में है सर तमिलनाडु में अठारह। ये सवाल तो इस हिसाब से पूछा गया है। ओके, तो याद रखिएगा तमिलनाडु के बाद बिहार और पश्चिम बंगाल आता है जिसमें सर सोलह सोलह सीटें। आंध्र प्रदेश में राज्यसभा की ग्यारह सीटें हैं और राजस्थान और कर्नाटक दोनों में राज्यसभा की दस सीटें। तो सवाल था कौन सा राज्य सीटों की दृष्टि से सबसे बड़ा है, इसका सही उत्तर बिहार के साथ जाएगा। लेकिन याद रखना सबसे ज्यादा जो सीटें हैं ना दोस्त वो तुम्हारी उत्तर प्रदेश में है राज्यसभा की, और कितनी सीटें हैं कहना इकतीस सीटें हैं। बोलो भाई, बात सबको क्लियर है ना? आगे बढ़िया जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए जल्दी से। अब देखो एक दो क्वेश्चन आपको साइंस के जरूर मिलेंगे, है ना, ज्यादा नहीं, पांच छह क्वेश्चन जिससे आपका पैटर्न सही रहे। फटाफट जल्दी बताइए। थोड़ा एक बार सब लोग लाइक भी कर दो दोस्त, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट से जल्दी से लाइक कर दीजिए, ताकि हम लोग पचास का आंकड़ा जो है क्रॉस कर ले। फटाफट से बताइए, निम्नलिखित में कौन एक यौगिक नहीं है, कंपाउंड नहीं है? कहना सर कार्बन और ऑक्सीजन से मिलकर बनता है CO2 कंपाउंड है, सोडियम और क्लोरीन से मिलकर बनेगा सोडियम क्लोराइड कंपाउंड है, सर वाटर H2O भी कंपाउंड है क्योंकि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बना, लेकिन आयरन कंपाउंड नहीं है, लोहा कंपाउंड नहीं है। देखो लोहा क्या है सर, कहना लोहा एक तत्व है, मतलब ये कह सकते हो कि एक एलिमेंट है। क्लियर है ना? तो आप लोगों को यह भी पहचानना आना चाहिए। बिल्कुल ऑप्शन नंबर बीस बी बताइए, ये लीजिए, ये क्वेश्चन 99% लोग गलत करते हैं। फिलहाल मुझे देखना है कि इस क्वेश्चन का सही उत्तर कौन देता है। किलोवाट घंटा जल्दी बताइए किसकी इकाई होती है। Pramod Meena, Kiran Mansoor, Gautam, Geetanjali Srivastava, very good, Kumar Sanjay, Satyendra.
योगेश कुमार जल्दी बताइए। और थोड़ा भाई एक बार सब लोग सेशन को शेयर भी करते रहिए। हम्म बताइए, अगर तुमसे पूछा जाए कि बताइए किलोवाट आवर किसकी इकाई है, तो ज्यादातर लोग इसका आंसर शक्ति देते हैं और सवाल हो जाता है गलत। सर किलोवाट जो घंटा है वो ऊर्जा की इकाई होती है। अब कैसे सर ऊर्जा की इकाई है ये बात समझते हैं, है ना। तो आपको पता है कि जो वन किलोवाट आवर होता है, देखो भाई one kilowatt hour, sir one kilowatt hour को हम लोग छत्तीस सौ किलो जूल भी कहते हैं, ओके। और ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि किलोवाट का मतलब होता है किलो जूल पर सेकेंड, और एक घंटे में होता है छत्तीस सौ सेकेंड, तो छत्तीस सौ सेकेंड से सेकेंड कैंसिल हो गया, छत्तीस सौ सही का उत्तर आ गया। और देखो मात्रक जो बचेगा वो सिर्फ और सिर्फ किलो जूल बचेगा। क्लियर है ना? तो इसका सही आंसर एनर्जी के साथ जाएगा, लिख लो कॉपी में कि किलोवाट आवर सर एनर्जी का मात्रक होता है, शक्ति का नहीं। ओके चलो आगे बढ़ा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, रेफ्रिजरेटर में जो ताजा पदार्थ है या पदार्थ को कितने टेम्परेचर पे सुरक्षित रखा जाता है? फटाफट जल्दी बताइए इसका आंसर। ओके, बीच बीच में आप लोगों के लिए कुछ लाइव टेस्ट भी रहेंगे, मैंने इसमें बार बार जो है कुछ लाइव टेस्ट भी जोड़े हैं, आप देखते जाइएगा, बड़ा मजा आएगा। ठीक है, थोड़ा एक बार सेशन को शेयर कर दो दोस्त। गौतम संदीप, दिव्यांशु, सचान, सत्येंद्र, बताइए रेफ्रिजरेटर में खाद्य पदार्थ कितने टेम्परेचर पे सुरक्षित रखा जाता है? हमेशा इस बात को ध्यान रखना, जो भी तुम्हारा खाद्य पदार्थ है वो चार डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पे सुरक्षित रहता है। कई बार ये टेम्परेचर तुमसे पूछा जाएगा केल्विन में, तो केल्विन में पूछा जाए तो दो सौ सत्तर केल्विन बताना है, र्यूमर में पूछा जाए तो तीन दशमलव दो डिग्री र्यूमर बताना है, और फारेनहाइट में पूछा जाए तो उनतालीस दशमलव दो डिग्री फारेनहाइट बताना है। ओके सर, ये वही डेंसिटी है पर पानी का, ये वही टेम्परेचर है जिस पर पानी की डेंसिटी मैक्सिमम होती है, और ये वही टेम्परेचर है जिस पर पानी का आयतन मिनिमम होता है, है ना। तो पानी का डेंसिटी मैक्सिमम या पानी का आयतन मिनिमम पूछा जाए तो भी आपको अपने उत्तर में इन्हीं टेम्परेचर के आंसर बताने हैं। बस अलग अलग स्केल में अलग अलग है, है ना, अलग अलग स्केल पे अलग अलग है। चलो बताओ, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, जल्दी बताइए पूर्ण आंतरिक परावर्तन कब होता है? ठीक है, अच्छा इसकी पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी दोस्त, है ना। ये सारे के सारे टेम्परेचर याद कर लीजिएगा। ओके बताइए, एक बार थोड़ा सेशन को लाइक भी करते रहिए दोस्त, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया जल्दी से एक बार शेयर कर दो। बताइए, मैं आपको बता दूं ये जो टी आई आर की घटना है, टी आई आर ये कब होता है? जब भी प्रकाश हमारा सघन माध्यम से कहां की ओर जाता है? विरल माध्यम की ओर। जब सघन से विरल जाएगा तब तुम्हारा टी आई आर होगा, है ना। इसके लिए एक फॉर्मूला भी तुम्हें याद रखना पड़ेगा, साइन सी बराबर वन अपॉन म्यू, ये फॉर्मूला होता है। और अगर तुमसे कोई पूछे कि टी आई आर के सर एग्जाम्पल क्या है, तो पहला इसका एग्जाम्पल कह देना डायमंड, डायमंड का चमकना सर टी आई आर होता है। दूसरा एग्जाम्पल तुम कह देना एंडोस्कोपी, एंडोस्कोपी भी सर टीआईआर पे काम करता है। और तीसरा कह देना फाइबर ऑप्टिक्स, फाइबर ऑप्टिक्स हिंदी में इसको प्रकाशी तंतु भी कहते हैं। ये सब एग्जाम्पल तुम्हारे टीआईआर पे हैं। तो सघन से विरल, अब वायु तुम्हारा विरल है, कांच सघन है, गलत हो गया, विरल से सघन गलत है। अच्छा जल तुम्हारा विरल है मतलब रेयर मीडियम है और कांच सघन है, विरल से सघन गलत है, सघन से विरल होना चाहिए, यानी हीरे से कांच में होना चाहिए। हीरे की डेंसिटी कांच से ज्यादा होती है दोस्त मेरे। ऑप्शन नंबर ए सवाल का सही उत्तर हो रही है। ओके चलो अगला क्वेश्चन देखिए, बताइए रेडमी इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? फटाफट जल्दी से पढ़िए और बताओ इसका उत्तर क्या होना चाहिए। रेडमी इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाए गए हैं? ओके थोड़ा एक बार सब लोग सेशन को शेयर भी करते रहो दोस्त, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक भी करते रहिए। बताइए रेडमी इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाए गए हैं, है ना? तो रेडमी इंडिया के जो नए ब्रांड एम्बेसडर है वो ध्यान रखना सोनू सूद बनाए गए हैं, सोनू सूद। ओके क्लियर है। इनको अभी एक अवार्ड भी मिला था, तो लीडरशिप अवार्ड। कोई पूछे कि बताइए लीडरशिप अवार्ड किसे मिला है, तो लीडरशिप अवार्ड भी ये सोनू सूद को ही मिला है, याद रखिएगा, कोविड नाइनटीन में लोगों की मदद करने के लिए। क्लियर है ना? हाँ, तो ये नए ब्रांड एम्बेसडर मलाइका अरोड़ा नहीं है यार। चलो बताओ काजीरंगा नेशनल पार्क कहां पर है, बताइए इसका आंसर। ठीक है, हाँ सोनू सूद, बताइए इसका आंसर दीजिए। काजीरंगा नेशनल पार्क मैंने आपको कई बार बताया है, ये जो असम राज्य है ना बड़ा इंपॉर्टेंट है, है ना। इसमें चार नेशनल पार्क अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। हमारा एक पहला है काजीरंगा, दूसरा है तुम्हारा औरंग, औरंग के बाद अगला है तुम्हारा नामेरी, नामेरी, और नामेरी के बाद एक और नेशनल पार्क आता है जिसका नाम है तुम्हारा मानस। तो मानस है, काजीरंगा है, ये सब के सब तुम्हारे असम में है। ओके, तो सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर सी जाएगा। मैं एक और बात बता दूं, ये जो काजीरंगा नेशनल पार्क है ना, ये फेमस है तुम्हारा एक सींग वाले गेंडा के लिए, एक सींग वाले गेंडा के लिए ये सबसे ज्यादा फेमस है। ठीक है, और काजीरंगा को उन्नीस सौ पचासी में यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल किया गया था। तो पूछा जाए कि बताइए यूनेस्को की विश्व धरोहर में काजीरंगा को कब शामिल किया गया? उन्नीस सौ पचासी। देखो असम ये पूर्वोत्तर का एक ऐसा राज्य है जो लगभग सभी राज्यों के साथ सीमा बनाता है, पूर्वोत्तर के लगभग सभी राज्यों के साथ सीमा बनाता है। मैं बताता हूं, ऊपर पड़ जाएगा अरुणाचल प्रदेश, उसके नीचे नागालैंड, नागालैंड के साथ मणिपुर, मणिपुर के साथ मिजोरम, मिजोरम, ये चार राज्य। फिर उसके बाद तुम्हारा त्रिपुरा, उसके बगल में त्रिपुरा पड़ता है। और असम के ठीक नीचे जो राज्य है वो याद रखना मेघालय।
और इसकी थोड़ी सी सीमा तुम्हारी पश्चिम बंगाल के साथ भी टच करती है। यानी इतने ये सात ऐसे राज्य हैं जो तुम्हारे असम के साथ सीमा बनाते हैं। नोट डाउन करके रख लेना। सिर्फ एक ऐसा राज्य है जो असम के साथ सीमा नहीं बनाता, वो है तुम्हारा सिक्किम। याद रखिएगा, सिक्किम की सीमा असम राज्य से टच नहीं करती। क्यों? क्योंकि सिक्किम वो थोड़ा ऊपर पड़ जाता है ना दोस्त, इधर नेपाल आ जाता है, इधर भूटान आ जाता है, ऊपर चाइना आ जाता है, है कि नहीं? बोलो भाई, बात सबको क्लियर है ना? ओके, आगे बढ़ा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर। अच्छा क्वेश्चन, अब ये आपका छोटा सा क्विज है, जल्दी से आप लोग मुझे इन सब के आंसर बताइए, सारे के सारे मुझे ब्रांड एम्बेसडर के नाम चाहिए, फटाफट जल्दी से बताइए, इसका आंसर दीजिए भाई सब लोग। थोड़ा एक बार सब लोग सेशन को शेयर भी करते रहो दोस्त, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया जल्दी से एक बार शेयर करते रहिए फटाफट से। बताइए पेटीएम फर्स्ट गेम के ब्रांड एम्बेसडर बताइए, सिस्टर ग्रुप के बताइए ब्रांड एम्बेसडर, है ना, उसके साथ साथ पूमा के, जस्ट डायल के और न्यू और ग्रोथ के, है ना। तो ये जो ब्रांड एम्बेसडर पेटीएम फर्स्ट के ब्रांड एम्बेसडर ध्यान रखना, ये है सर सचिन तेंदुलकर, सचिन तेंदुलकर है। ओके, उसके बाद ध्यान रखना सिस्टर ग्रुप राजकुमार राव, राजकुमार राव की वो मूवी आई थी ना, शादी में जरूर आना, बड़ी गजब की मूवी थी यार, देखी थी नहीं देखी थी बताओ जरा, है? <laughs> पूमा, सर पूमा ये कह सकते हो एक स्पोर्ट कंपनी है, तो युवराज सिंह इसका ब्रांड एम्बेसडर है। जस्ट डायल, है ना, तो जस्ट डायल के है तुम्हारे रणवीर सिंह, रणवीर सिंह। और न्यू ग्रोथ की बात करते हैं तो इसके ब्रांड एम्बेसडर है अजिंक्य रहाणे, अजिंक्य रहाणे। तो ये जो अभी हाल में ही नए ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं, ये सारे के सारे याद कर लीजिएगा। ओके, हाँ हो सकता है कि इनमें से आप कुछ आते हो कुछ नहीं आते हो, लेकिन याद तुम्हें दोस्त सारे करने पड़ेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां पढ़िए जल्दी से, इसको आंसर दीजिए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत के गवर्नर जनरल का नाम जल्दी से बता दीजिए क्या था, फटाफट पढ़ो, बताओ। थोड़ा एक बार लाइक भी कर दो दोस्त फटाफट से, तो जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया जल्दी से एक बार शेयर कर दो। एटे कुमारी, प्रमोद, गौतम संदीप, सौरभ, दिव्यांशु सचान, दीपा दास, वेरी गुड, पल्लव बजरंगी। बताइए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जो गवर्नर जनरल थे उनका नाम था लॉर्ड कैनिंग, याद रखिएगा। हालांकि लॉर्ड कैनिंग भारत के अंतिम गवर्नर जनरल भी थे और पहले वायसराय भी थे, ठीक है। बताइए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रतीक क्या था? तो कोई प्रतीक चिन्ह पूछे ना तो कह देना रोटी और कमल, रोटी और कमल प्रतीक चिन्ह था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय बताइए ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? ये भी कई बार पूछा जाता है। बताइए क्रांति के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? आंसर जाएगा इसका पामस्टन के साथ। तो पामस्टन ध्यान रखना उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। ओके, तो सही आंसर ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। बाकी नील आर्मस्ट्रॉन्ग चंद्रमा पे कदम रखने वाले पहले व्यक्ति थे।
जॉन मथाई, जॉन मथाई ध्यान रखना, गणतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया था इन्होंने। गणतंत्र भारत का पहला बजट यानी 1950 के जस्ट बाद का बजट जॉन मथाई ने पेश किया। लॉर्ड रिपन के बारे में बहुत सारी बातें हैं। 1881 में ध्यान रखना इन्होंने एक काम किया था सर। 1881 में इन्होंने पहले तो फैक्ट्री अधिनियम लाया था। 1881 में ध्यान रखना लॉर्ड रिपन ने फैक्ट्री अधिनियम लेके आए थे। उसके साथ साथ नियमित जनगणना की शुरुआत भी, नियमित जनगणना की शुरुआत भी 1881 में की गई थी लॉर्ड रिपन के द्वारा। फिलहाल इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। बताइए क्लियर है? ठीक है, हाँ कई जगह चपाती भी लिखा हुआ मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं उससे दोस्त। बताइए क्वेश्चन नंबर बारहवें का आंसर दो। मौलिक अधिकार की अवधारणा कहां से ली गई है? फटाफट जल्दी बताइए। बजट पेश करने वाले सबसे ज्यादा बार, सबसे ज्यादा बार तो मोरारजी देसाई है भाई, दस बार सबसे ज्यादा बार बजट पेश किया था मोरारजी देसाई ने। ओके, थोड़ा बार शेयर कर दो दोस्त, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया जल्दी शेयर कर दो, है ना। तो बात मौलिक अधिकार की करते हैं तो आपको पता है कि शुरुआत में मौलिक अधिकार की संख्या थी सात, बाद में एक मौलिक अधिकार घटा के मौलिक अधिकार कितने बचे? छह। सर फंडामेंटल राइट्स कहां से कहां तक है? कहना अनुच्छेद बारह से लेके अनुच्छेद पैंतीस तक है। और कोई पूछे कि बताइए किस भाग में है तो कह देना भाग तीन में है। मौलिक अधिकार लिए कहां से गए सर? ये लिए गए हैं यूएसए के संविधान से। अच्छा, पहले सात मौलिक अधिकार थे, बाद में छह। तो बताइए सातवां मौलिक अधिकार कहां गया? कहना वो जो सर संपत्ति का अधिकार था, ये सातवां मौलिक अधिकार था, संपत्ति का अधिकार। इसे चवालीसवें संविधान संशोधन में हटा दिया गया था। और चवालीसवां संविधान संशोधन हुआ कब था? उन्नीस सौ अठहत्तर में, है ना। और हटा के कहां पर रखा गया है सर इसको? इसे रखा गया है अनुच्छेद तीन सौ के ए में। और इसे मौलिक अधिकार न बोलकर इसे बोला गया है लीगल राइट्स, यानी कानूनी अधिकार। तो संपत्ति के अधिकार को ध्यान रखना कानूनी अधिकार की संज्ञा दी गई है। ओके, चलो आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर तेरहवां, बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, मुझे लगता है कि आप सब में से सब लोग इसका आंसर दे लोगे। जल्दी बताइए इसका आंसर फटाक से। हाँ बिल्कुल तीन सौ ए में रखा गया। अच्छा सब लोग मुझे ये बताओ कि जो हमारा संपत्ति का अधिकार था जब नहीं हटाया गया था उससे पहले ये कौन से अनुच्छेद में आता था? उससे पहले ये कौन से अनुच्छेद में आता था? भाई बारह से पैंतीस के बीच में आएगा, उससे पहले कौन से अनुच्छेद में आता था ये मुझे बताइए जल्दी से। तो बताइए पाकिस्तान के साथ सीमा कौन बनाता है? तो आपको पता है कि पाकिस्तान के साथ यहाँ वाले राज्य सारे सीमा बनाएंगे, ये वाले राज्य, है ना। और यहाँ पर कौन कौन से राज्य आते हैं सर? यहाँ पर पहले हिमाचल प्रदेश कतई नहीं आता।
हरियाणा थोड़ा अंदर पड़ जाता है, हिमाचल प्रदेश कतई नहीं आएगा, तो आंसर ऑप्शन नंबर बी आएगा, पंजाब, जम्मू कश्मीर, राजस्थान, गुजरात, है ना। लेकिन अगर मैं नीचे से ऊपर सजाऊं तो नीचे से ऊपर सजाते समय तुम्हें कहना है गुजरात, गुजरात के बगल में राजस्थान ऊपर की ओर, फिर तुम्हें पंजाब कहना है और फिर उसके बाद कहना है जम्मू कश्मीर। तो कई बार ये राज्य तुमसे नीचे से ऊपर पूछ लिए जाते हैं। हाँ, अनुच्छेद इकतीस, बिल्कुल बिल्कुल, जब ये नहीं हटाया गया था उससे पहले संपत्ति का अधिकार अनुच्छेद इकतीस का हिस्सा था। बिल्कुल एकदम सही बता रहे दोस्त। चलो बताइए इसका आंसर, इसका आंसर बताओ। Okay, Birju, Satyendra Maurya, Neeraj, very road, Samrat Ashok, फटाफट जल्दी से पढ़िए और बताइए इसका करेक्ट उत्तर क्या होना चाहिए। भारत का सुदूर पश्चिम बिंदु, आपको पता है कि भारत अगर ये है तो भारत का जो उत्तरी बिंदु है वो क्या है सर? उत्तरी बिंदु है जहां से मेरी टॉल कभी आज तक लगी नहीं है, इंदिरा टॉल। दक्षिणी बिंदु कौन सा है? इंदिरा पॉइंट। उसके बाद अगर मैं पूर्वी बिंदु पूछूं, पूर्वी बिंदु को बोला जाता है आपका वलांगू, वलांगू। और अगर पश्चिमी बिंदु पूछूं तो इसका नाम है सर क्रीक। ये सर क्रीक पड़ता कहाँ है दोस्त? तो ये पड़ता है तुम्हारे गुजरात में, क्लियर है ना, गुजरात में पड़ता है। अब आप खुद सोचो कि ये हमारा क्या कहलाएगा, बताइए जल्दी से, इसका आंसर क्या कहलाएगा? इसका आंसर पहली बात तो राजस्थान वाला आंसर गलत हो गया, राजस्थान वाला आंसर गलत हो गया। अब मुझे बताइए इसका आंसर ए है या फिर सी है? मुझे देखना है कि आप लोगों में से ए कहते हैं कितने लोग सी कहते हैं। देखो प्रमोद मीना ने ए कहा है, स्टडी सर्कल मैथ ने भी ए कहा है। तो मैं ए कहने वाले को बता दूं कि भाई साहब आप लोगों का ए आंसर टोटली गलत है। ज्यादातर लोगों को यह लग रहा होगा कि सर ये आंसर पश्चिम में बोला गया है, इसका मतलब पश्चिम लगाओ, टोटली गलत। सुनो मेरे भाई, जो देशांतर रेखा है वो जीरो डिग्री की देशांतर रेखा लंदन के एक शहर से जाती है जिसका नाम है ग्रीनविच, है ना, ग्रीनविच। तो आपको बता दें जब ये भारत पड़ता है हमारा, मान लीजिए ये भारत है, भारत की जितनी भी रेखाएं होंगी वो कोई भी रेखा हो वो सारी की सारी रेखाएं पूर्वी देशांतर कहलाएंगी, है ना भाई, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम। तो यहां वाली जो रेखा है इस रेखा का नाम होता है अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर, है ना। तो इसका सही आंसर पूर्वी देशांतर के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। बड़ा ही ट्रिकी सा सवाल था ये। आपको पहले बताओ ये सवाल समझ में आया कि नहीं आया? मैंने इसको पूर्वी देशांतर क्यों बोला? क्योंकि ग्रीनविच रेखा के यानी जीरो डिग्री देशांतर रेखा के दोनों हमारी पूरब में है, इसलिए ये भी पूर्वी देशांतर पड़ेगा। और वलांगू मतलब आंध्र प्रदेश से जो रेखा जाएगी सर वो भी पूर्वी देशांतर ही होगा।
समझे कि नहीं समझे? ईमानदारी के साथ बताओ, आज से पहले तुम्हें ये बात पता थी नहीं पता थी? ईमानदारी से आप बताना। हैं, नहीं पता थी, झूठ बोल रहे हो, ठीक है। बताइए इसका आंसर, किस युद्ध में अहमद शाह अब्दाली ने मराठाओं को हराया था? बताओ, किस युद्ध में अहमद शाह अब्दाली ने मराठाओं को हराया था? बताइए इसका आंसर, ठीक है। ठीक, देखो अहमद शाह अब्दाली और मराठाओं की तरफ से लड़े थे सदाशिव भाव। तो अहमद शाह अब्दाली और मराठियों की तरफ से लड़ रहे थे सदाशिव भाव। ये युद्ध हुआ था पानीपत का तृतीय युद्ध, याद रखिएगा पानीपत का तृतीय युद्ध इस सवाल का सही आंसर होगा। बोलो भाई, और कब हुआ था सर? 1761 में हुआ था। तो पानीपत का तृतीय युद्ध में अहमद शाह अब्दाली ने मराठाओं को हराया था और मराठाओं में किस योद्धा को हराया था? सदाशिव भाव को हराया था। ऑप्शन नंबर बी सवाल का सही उत्तर होगा। तराइन का पहला युद्ध बताइए क्या हुआ? ग्यारह सौ इक्यानवे, याद है ना, मोहम्मद गौरी आया था पृथ्वीराज चौहान से लड़ने, हार गया था। बक्सर का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ चौसठ, अंग्रेजों के बीच हुआ था और ए, क्या बोलते हैं, भारत की तरफ से चार लोग लड़े थे। खानवा का युद्ध ये सर पंद्रह सौ सत्ताईस, ये बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ था। ओके, तो आंसर तो ऑप्शन नंबर बी है, बाकी सारे युद्ध आपको याद होना चाहिए। ये लीजिए, आईपीएल 2019 के बताइए मोस्ट वैल्यूएबल खिलाड़ी कौन बने थे? फटाफट जल्दी से इसका आंसर दो। ओके, थोड़ा एक बार सब लोग सेशन को शेयर भी करते रहो दोस्त, और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया जल्दी से एक बार लाइक कर दीजिए, है ना, <laughs> एक बार लाइक कर दो दोस्त। सत्रह सौ चौहत्तर बता रहा है, सत्रह सौ चौसठ है कुमार संजय, है ना, चौसठ नहीं है। ओके चलो, तो अगर मोस्ट वैल्यूएबल खिलाड़ी 2019 पूछा जाए तो मुझे बताइए, 2020 पूछा जाए तो मुझे बताइए, 2021 पूछा जाए तो मुझे बताइए, हैं ऊपर वाला 2018 पूछा जाए तो भी मुझे बताइए। तो 2019 याद रखना, ये आंड्रे रसल कोलकाता की टीम से लड़ा था, खेला था मतलब, और सत्रह सत्रह बॉलों में पचास पचास रन मार के चलाता था, है ना। 2020 में जो बने था वो बना था जोफ्रा आर्चर, शायद राजस्थान की टीम से था उस समय। ओके, और 2021 में जो मोस्ट वैल्यूएबल खिलाड़ी था उसका नाम था आ, क्या नाम था वो बॉलर था ना, हर्षल पटेल, हर्षल पटेल, बड़े विकेट लिया था यार इसने। ओके, इसका सही आंसर आंड्रे रसेल के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। बताइए, थोड़ा बार लाइक कर दो दोस्त। और 2018 को कोई मध्य बताएगा, 2018 का मोस्ट वैल्यूएबल खिलाड़ी पूछा जाए तो सुरेश रैना नहीं, सुनील नारायण था। तू याद था, लेकिन रैना लगाना है कि नारायण लगाना है थोड़ा याद नहीं आ रहा था, तो सुनील नारायण याद रखिए रहा। ओके चलो आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, बताओ प्रोम का पूरा नाम क्या है? फटाफट बताइए प्रोम का पूरा नाम क्या है?
तो भैया बच्चा जब पैदा होता है तो उसे बचपन से जवानी तक रोम, रोम का पूरा नाम तो जरूर बताया जाता है। रीड ओनली मेमोरी, अब रीड ओनली मेमोरी के साथ क्या लगाना है तुम जल्दी से सोचो, फटाफट जल्दी से सोचिए। हाँ, वेस्ट इंडीज का खिलाड़ी है, बिल्कुल एकदम सही है, है ना। तो रीड ओनली मेमोरी के साथ आपको लगाना है प्रोग्रामेबल। प्रो रोम का पूरा नाम होता है, ध्यान रखना, programmable read only memory. Option number C सवाल का सही उत्तर है, बिल्कुल। बिट्टू का आंसर सही है, कुमारी का आंसर सही है, देवनाथ का आंसर सही है, निखिल यादव का आंसर सही है, है ना, वेरी गुड है। चलो अगले क्वेश्चन की ओर देखिए, बताइए किसने शासनकाल में मराठाओं के प्रमुख संभाजी की हत्या की थी? संभाजी की हत्या कई बार क्वेश्चन आता है भाई, याद रखिएगा। चलो अठारहवें का आंसर दीजिए जल्दी से। किट्टू सिंह, एस्टर कुमारी। अच्छा संभाजी कौन थे? कहना संभाजी जो थे वो शिवाजी के कह सकते हो लड़के का नाम था, शिवाजी महाराज के लड़के का नाम संभाजी, है ना। अच्छा शिवाजी का जन्म होता है 1630 में, सोलह जी शिवाजी का राज्य अभिषेक होता है 1674 में, और शिवाजी की मृत्यु होती है 1680 में। मैंने जो बातें बताई याद कर लेना। 1680 में संभाजी महाराज बनते हैं। संभाजी 1680 में गद्दी में बैठते हैं और 1689 में संभाजी की हत्या कर दी जाती है। और ये हत्या कौन करता है? सर औरंगजेब करता है। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। मराठाओं का ज्यादातर लड़ाई जो रही है ना वो औरंगजेब के साथ रही है, है ना। अब मुझे सब लोग जल्दी से मुझे बताओ औरंगजेब का जन्म कब हुआ और औरंगजेब की मृत्यु कब हुई, दोनों डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, है। तो औरंगजेब का जन्म सर 1618 और मृत्यु कोई पूछे 1707। मैंने कई सारे सन आपको यहां पर बताए जो आपके एग्जाम के लिए very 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 important, याद रखे रख लीजिएगा। आगे बढ़ा जाए, <laughs> चलो आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, कैस्पियन सागर में, अरे कैस्पियन सागर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, दुनिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कैस्पियन सागर है, दुनिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील। ले अब ये सवाल नहीं आएगा, सवाल आएगा कि बताइए कैस्पियन सागर कितने देशों से घिरा हुआ है? ए, तो कैस्पियन सागर कितने देशों से घिरा हुआ है उसके लिए याद कर लो तारीख, याद कर लो तारीख, है ना। ता से हो जाएगा तुर्कमेनिस्तान, ए से अजरबैजान, रा से रसिया, ई से ईरान, ईरान और का से कजाकिस्तान। बीच में देखो रसिया और ईरान आया ना, रसिया और ईरान आया तो ऑप्शन नंबर ए के साथ सवाल का उत्तर जाएगा। बोलिए याद रहेगा? हाँ 1618 1707 एकदम सही है, बिल्कुल। ज्यादातर लोग मुझे सिर्फ तारीख लिखते दे रहे हैं कमेंट बॉक्स में, एकदम सही है। ओके चलिए अगले क्वेश्चन की ओर देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए फटाक से, हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के नए कार्यकारी अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? मैंने कल आपको ये सवाल का आंसर दिया था।
फटाफट जल्दी से बताइए। थोड़ा एक बार लाइक भी करते रहो दोस्त, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया जल्दी से एक बार शेयर करते रहो। है हिंदुस्तान यूनिलीवर कंपनी ध्यान रखना, इसकी स्थापना 1933 में हुई है और कोई अगर मुख्यालय पूछे तो कह देना मुंबई। और हिंदुस्तान यूनिलीवर कंपनी के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं सर नितिन परांजपे। बोलो भाई, बात सबको क्लियर है? जल्दी से बताइए। अच्छा, संजीव मेहता का नाम सुना है? अरविंद सूरी जाने का भट गए भैया, कहाँ सो रहे हो? ऑप्शन नंबर डी, मैंने परसों की क्लास बताया था। संजीव मेहता का नाम सुना है? ये कहाँ मिलेंगे तुम्हें? तो कह देना सर फिफ्टी के नए अध्यक्ष, फिफ्टी के नए अध्यक्ष संजीव मेहता है, ठीक है। और अगर तुमसे A A A I airport authority of India, airport authority of India के नए अध्यक्ष पूछा जाए तो तुम्हें संजीव कुमार बताना है, संजीव कुमार बताना, कंफ्यूज मत होना। ए ए आई के नए अध्यक्ष संजीव कुमार, फिफ्टी के नए अध्यक्ष संजीव मेहता। ये ठीक उसी तरीके से जैसे वो अलका मित्तल और अलका उपाध्याय का नाम सुना है ना, एक है national highway authority of India के अध्यक्ष और दूसरी है बेचारी ओएनजीसी की अध्यक्ष। ओके, तो सेम कंफ्यूजन यहां पर भी है, इस बात को याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी सवाल का सही उत्तर है। 21 नंबर। अच्छा, अभी हाल में ही एक और चीज चेंज हुई है, मैं आपको बता देता हूं। यूपीएससी के नए अध्यक्ष आ चुके हैं, बताइए यूपीएससी के नए अध्यक्ष आ चुके हैं। बोलो भाई, बात सब लोग क्लियर है? अब जल्दी से अगर किसी को पता है तो मुझे बता दीजिए यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं, ठीक है। तो यूपीएससी के जो अध्यक्ष थे जिनका नाम था प्रदीप जोशी, अब प्रदीप जोशी हट चुके हैं, तो यूपीएससी के नए अध्यक्ष आ चुके हैं मनोज सोनी। मनोज सोनी, तो मनोज सोनी जो है यूपीएससी के नए चेयरमैन हो चुके हैं, इस बात को याद रखिएगा। उसी तरीके से भारतीय थल सेना, थल सेना के नए अध्यक्ष का नाम मनोज से ही शुरू होता है, मनोज पांडे। अरे मनोज पांडे जो है वो ध्यान रखना भारतीय थल सेना के नए अध्यक्ष है, मनोज मुकुंद नरवाने हट चुके हैं। ओके, अब देखो आईएमएफ की बात हो रही है सर, आईएमएफ की स्थापना ध्यान रखना 1944 में हुई है, मुख्यालय कोई पूछे तो कह देना वाशिंगटन डीसी। अगर इसकी अध्यक्ष का नाम पूछा जाता तो आपको आंसर बताना है क्रिस्टलिना जॉर्जिया, ये इसकी वो है मैनेजिंग डायरेक्टर, लेकिन उन्होंने डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर पूछा है, डिप्टी, तो डिप्टी का आंसर जाएगा गीता गोपीनाथ के साथ, ध्यान रखिएगा। आईएमएफ की नई डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर गीता गोपीनाथ। ले सिर्फ मैनेजिंग डायरेक्टर पूछता तो दोस्त तुम्हें बताना है क्रिस्टलिना जॉर्जिया के साथ, ठीक है। सर आईएमएफ में टोटल 190 देश है और 190वां देश कोई पूछे कौन सा है तो कह देना अंडोरा है, अंडोरा, अंडोरा, कौन सा डोरा? अंडोरा। आईएमएफ का सदस्य भारत कब बना था? तो भारत दा रखना 1945 में आईएमएफ का सदस्य बना था इंडिया। तो इंडिया दा रखना 1945 में आईएमएफ का सदस्य बना था। ढेर सारी चीजें याद करके रखो।
ओके, तो गीता गोपीनाथ सवाल का सही उत्तर है, इस बात को याद रखिएगा। चलिए बताइए, क्रिकेट के तीनों फॉर्मेटों के लिए भारतीय नए कप्तान कौन बनाए गए हैं? जल्दी पढ़िए इसका आंसर। जब तक मैं पानी पी ले रहा हूं, थोड़ा एक बार सब लोग शेयर कर दो दोस्त, और जिन्होंने आंसर नहीं दिया जल्दी से एक बार लाइक करते रहिए। सर क्लास कितने बजे चलती है? जितने बजे आप आए हो दोस्त, यानी दो बजे। बताओ इसका आंसर दो। हाँ, तो क्रिकेट के तीनों फॉर्मेटों के जो हमारे के कप्तान बन चुके वो रोहित शर्मा है, इस बात को याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए। अगर क्रिकेट टीम के नए कोच की बात की जाती है, बताइए क्रिकेट टीम के नए कोच कौन है? तुम्हें कहना है राहुल द्रविड़, ये क्रिकेट टीम के नए कोच है, क्लियर है ना? तो ये याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए सवाल का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर तेईस बताइए, बारबाडोस की नई महिला प्रधानमंत्री का नाम बताइए जल्दी से, फटाफट इसका नाम बताइए। ओके, हाँ शर्मा जी का लड़का, एकदम सही बता रहा हो। चलो सर कोल्ड ड्रिंक पी लो, अरे कोई बात नहीं यार, बताइए इसका आंसर। ठीक है, तो बारबाडोस की बात करते हैं तो ये सर उत्तरी अमेरिका का एक छोटा सा देश है, नॉर्थ अमेरिका का छोटा सा देश है, नॉर्थ अमेरिका। और इसकी जो नई महिला प्रधानमंत्री बनाई गई है उनका नाम है मिया मोटले। फिर से मेरे साथ एक बार बोल लो, मिया मोटले, जैसी बोलोगे याद हो जाएगा। इसकी राजधानी अगर कोई पूछे इस देश की तो ब्रिज टाउन, ब्रिज टाउन ध्यान रखना, यहाँ की राजधानी है ब्रिज टाउन। ओके, हाँ मिया मोटले एकदम सही है। चलो बताइए question number twenty four, doctor Shyama Prasad Mukherjee thermal power station बताइए कहां पर है? देखो भैया श्यामा प्रसाद मुखर्जी का नाम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हाँ हाँ मिया मोटले, ओके। थोड़ा एक बार लाइक कर दो दोस्त, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया जल्दी से एक बार शेयर कर दो। अरे श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने एक स्थापना की थी जिसका नाम था भारतीय जनसंघ। तो पूछा जाए कि बताइए भारतीय जनसंघ की स्थापना श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने कब की? कहना उन्नीस सौ इक्यावन में। फिर इसी का नाम बदल के जनता पार्टी किया गया, जनता पार्टी इसका नाम बदल के किया गया उन्नीस सौ सत्तर में। फिर इसी का नाम बदल के भारतीय जनता पार्टी जिसे आप बीजेपी कहते हो उन्नीस सौ अस्सी। ठीक है, ये जरूर याद रखिएगा, यानी शुरुआत यहां से हुई है। देखिए Shyama Prasad Mukherjee thermal power station कहां पर है? कह देना छत्तीसगढ़ में है। ऑप्शन नंबर बी सवाल का सही उत्तर होगा छत्तीसगढ़। क्लियर है? चलो आगे बढ़ा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ट्वेंटी फोर फाइव नंबर बताइए, इसरो के नए अध्यक्ष का नाम जल्दी से मुझे बताओ।
इसरो के नए अध्यक्ष का नाम जल्दी से बताइए। थोड़ा एक बार सब लोग लाइक भी करते रहिए। तो इसरो की अगर बात करते हैं तो दोस्त मेरे, इसरो की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ है? कह देना सर इसका मुख्यालय है बेंगलुरु में, बेंगलुरु में। ओके, और अगर इसके नए अध्यक्ष की बात करते हैं तो डॉक्टर एस सोमनाथ या डॉक्टर सोमनाथ भी याद कर लो दोस्त, तो भी आपका काम चल जाएगा। ठीक है। अच्छा, 22 अक्टूबर 2008, 22 अक्टूबर 2008 याद रखना है आपको। और तुम्हें एक और डेट याद रखना है 22 जुलाई 2019, है ना। ये इस डेट को याद रखना, चंद्रयान, चंद्रयान 1 छोड़ा गया था, चंद्रयान 1, और इस डेट को चंद्रयान 2। तो चंद्रयान 1 और चंद्रयान 2 की तुम्हें डेट याद करके रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों डेटें। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, छब्बीसवां नंबर, 16 मार्च को पंजाब के नए मुख्यमंत्री की शपथ किसने ली है? ज्यादातर राज्यों के मुख्यमंत्री चेंज हुए हैं और कुछ राज्यों के साइंस करवा दो सर, साइंस शाम के 7 बजे आओ दोस्त कुंदन, शाम के 7 बजे साइंस की क्लास चलेगी और धमाकेदार वो 50 क्वेश्चन होंगे साइंस के। ओके, तो क्लास साइंस की शाम के पाँच से सात से छह और दोपहर 2 से 3 जीके स्पेशल। <laughs> ओके, चलिए तो बताइए, तो आपको पता है कि बनवारी लाल पुरोहित ये ध्यान रखना पंजाब के नए गवर्नर है। लेकिन मुख्यमंत्री पूछा है तो आंसर जाएगा भगवंत मान के साथ। भगवंत मान ये नए मुख्यमंत्री हैं। लेकिन अगर ये गवर्नर पूछा जाता तो बनवारी लाल पुरोहित बताना। बताइए किस शहर को चांदी का शहर बोला जाता है? फटाफट जल्दी बताइए, इनमें से कौन सा शहर है? कटक, अंबाला, कोलकाता, सूरत, इनमें से किस शहर को चांदी का शहर बोला जाता है? ओके बिल्कुल इसका आंसर दीजिए। बिल्कुल ज्यादातर लोग कटक आंसर दे रहे हैं। आपको पता है चांदी का सबसे ज्यादा उत्पादन वैसे राजस्थान करता है, लेकिन चांदी का शहर कटक को बोला जाता है, इस बात को याद रखना। कटक में एक और चीज भी है जो काफी ज्यादा पूछी जाती है, चावल अनुसंधान केंद्र। तो पूछा जाए कि बताओ चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ है, कहना दोस्त मेरे कटक में है। सूरत, सूरत की बात करते हैं, सूरत भारत का एक ऐसा राज्य बन चुका है जहां पर स्टील से सड़कें बनाई गई हैं। स्टील से सड़कें कहां पर बनाई गई है सर? सूरत में बनाई गई हैं। ओके चलो आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर 28 बताइए किसे ने छूट का सिद्धांत दिया था? पहले अगर आपको पता है छूट का सिद्धांत, नहीं तो कई बार इंग्लिश वर्ड भी लिखा होता है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। एक्चुअली में इसी को बोला जाता है साम्राज्यवाद की नीति या राज झड़प नीति। ये सारे के सारे नाम एक ही है, राज झड़प नीति, साम्राज्यवाद की नीति, छूट का सिद्धांत, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स। ओके, ये देने वाला एक ही शख्स था जिसका नाम था लॉर्ड डलहौजी। ये डलहौजी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पहले आया था भारत में, यानी इसका जो शासनकाल था वो अठारह सौ उनचास से लेकर अठारह सौ छप्पन तक था।
इसने बहुत सारे अच्छे काम भी किए। इसने अठारह सौ तिरपन में ट्रेन चलवाई, अठारह सौ चौवन में डाक टिकट भी जारी किया है, राज्य हड़प नीति भी लगाई। और राज्य हड़प नीति के तहत पहला राज्य सतारा, यानी सतारा वो राज्य था तो इसने सबसे पहले हड़पा था। अच्छा, सतारा तो सबसे पहले हड़पा था, लेकिन राज्य हड़प नीति का जो आविष्कार किया था ना इसने, ये पता किस राज्य को हड़पने के लिए किया था? इसने पंजाब राज्य को हड़पने के लिए किया था राज्य हड़प नीति का आविष्कार। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि इसने पंजाब राज्य को कभी हड़प ही नहीं पाया और सतारा को सबसे पहले हड़प लिया। ओके, हाँ, डाक टिकट मैंने बताया, डाक टिकट। चलो आगे बढ़िए, बताइए बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का मुख्यालय कहां पर है? फटाफट क्वेश्चन नंबर 29 का भी आंसर दो, जल्दी से दीजिए। ओके, एक बार लाइक भी कर दो दोस्त, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया जल्दी से एक बार शेयर कर दो फटाक से, बताइए। और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया जल्दी से एक बार लाइक भी कर दो दोस्त। ओहो, ओके, बताइए इसका आंसर क्या होना चाहिए, है ना। तो, तो उनतीस, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, इसका जो मुख्यालय है ये रखना मलेशिया के कुआलालंपुर में है, क्लियर है ना। तो सिर्फ इसका मुख्यालय याद रखना, इसके अलावा और कुछ नहीं। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए, हंगरी बूडापेस्ट राजधानी, अभी हंगरी के राष्ट्रपति और मुख्यमंत्री दोनों बहुत पूछे जाएंगे, इस बात को याद रखना। पिछली दो तीन क्लासों से मैं हंगरी के बारे में बता रहा हूं आपको। बताइए पहलवानों का शहर किसे बोला जाता है? बताइए इनमें से आंसर। भागलपुर बिहार में पड़ता है, है? कुर्नूल ये सर हरियाणा में पड़ता है। लेकिन जो कोल्हापुर है, कोल्हापुर सर महाराष्ट्र, आपको पता है कोल्हापुर की चप्पलें बड़ी फेमस है, कोल्हापुरी चप्पलें सुना होगा, है ना। तो पहलवानों का जो शहर बोला जाता है वो रखना कोल्हापुर को बोला जाता है। ऑप्शन नंबर ए सवाल का सही आंसर होगा, महाराष्ट्र में पड़ता है। बताइए पासीघाट एयरपोर्ट कहां पर है? बताइए इसका आंसर, इसका आंसर बताओ जल्दी से, फटाक से बताइए, ठीक है। अच्छा, आपको मैंने अभी अभी एक बात बताई ना, air airport authority of India, airport authority of India की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का मुख्यालय न्यू दिल्ली में है और इस समय एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन का नाम पूछे तो संजीव कुमार बताना है, संजीव मेहता नहीं, संजीव कुमार। भारत में टोटल 38 इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, 38। और मैं आपको बता दूं सबसे ज्यादा इंटरनेशनल एयरपोर्ट उत्तर प्रदेश में है। सर उत्तर प्रदेश में कितने हैं? 5 है। सबसे बड़ा हवाई अड्डा कौन सा है? सर सबसे बड़ा हवाई अड्डा तुम्हारा है इंदिरा गांधी हवाई अड्डा। कहां पर पड़ता है? सर पड़ता है दिल्ली में। फिलहाल इसका आंसर जाएगा अरुणाचल प्रदेश के साथ। पासीघाट हवाई अड्डा सर ये तुम्हारे अरुणाचल प्रदेश में है। ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही उत्तर होगा। बोलो भाई, चलो क्वेश्चन नंबर 32 देखा जाए। बताइए मीथेन अणु का आकार कैसा होता है? फटाफट जल्दी से बताइए।
मीथेन अणु का आकार कैसा होता है? पीडीएफ कहां मिलेगी दोस्त? अरे पीडीएफ के लिए देखो ऊपर एक मैसेज पिन होगा, नहीं तो आप टेलीग्राम चैनल मेरा ज्वाइन कर लीजिए, Yogi physics concept, Yogi physics concept को ज्वाइन कर लीजिए। हाँ भाई जल्दी से बताइए इसका करेक्ट उत्तर क्या होना चाहिए, फटाफट जल्दी से पढ़िए, है ना। तो ऊपर मैसेज पिन हो रहा है ना, तो मैं आपको बता दूं मीथेन की बात करते हैं, सी एच फोर इसका नाम है, केमिकल फॉर्मूला है। इसमें हाइब्रिडाइजेशन यानी संकरण होता है S P three, S P three hybridization होता है, और एस पी थ्री स्ट्रक्चर होती है टेट्राहेड्रल, और टेट्राहेड्रल में कोई बॉन्ड एंगल पूछे दोस्त एक सौ नौ दशमलव पांच डिग्री ये तुम्हारा बॉन्ड एंगल है ना। ये कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट है जो आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। ओके चलो आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, महाराणा रणजीत सिंह के उत्तराधिकारी कौन थे? बताइए महाराणा रणजीत सिंह के उत्तराधिकारी कौन थे, फटाफट जल्दी से बताइए। ओके तो आपको पता है रणजीत सिंह का जब भी कभी क्वेश्चन आएगा दोस्त, एक तुम्हें संधि पूछी जाएगी, उस संधि का नाम है अमृतसर की संधि। अमृतसर की संधि 1809 में हुई थी, जो हुई थी महाराणा रणजीत सिंह और चार्ल्स मेटकॉफ के बीच। हालांकि रणजीत सिंह के जो उत्तराधिकारी यानी बेटे का नाम था खड़क सिंह। खड़क सिंह का जन्म 1801 में हो जाता है। हाँ भाई ये वही वाला खड़क सिंह है, खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती है खिड़कियां, याद है ना? हाँ, तो बी सवाल का सही उत्तर हो रहा दोस्त। ओके चलिए एक बार थोड़ा लाइक भी कर दो दोस्त, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया जल्दी से एक बार शेयर कर दो। बताइए बक्सर की लड़ाई में ईस्ट इंडिया कंपनी के सेना के कमांडर कौन थे? बताओ इसका आंसर। बिल्कुल इसका आंसर दीजिए। पहले आप मुझे सब लोग बताओ बक्सर की लड़ाई कब हुई थी? तो बक्सर की जब भी कभी लड़ाई पूछा जाएगा सत्रह सौ चौसठ आपको बताना है, सत्रह सौ चौसठ, और इसमें अंग्रेजों की तरफ से लड़े थे हेक्टेयर मुनरो। ओके अच्छा रॉबर्ट क्लाइव के बारे में सुन लेना, कई बार तुमसे आता है सवाल कि बताइए द्वैध नीति या द्वैध आपका शासन के किसने लागू किया था? तो द्वैध शासन को लागू किया था क्लाइव ने, लेकिन इसको निरस्त किया था, खत्म किया था वारेन हेस्टिंग्स ने। ये क्वेश्चन बहुत आता है, ठीक है ना। उन्नीस सौ चौहत्तर नहीं है भैया, कुमार संजय, कुमार संजय भाई तुम्हारा सन वन जो है ना बड़ा कंफ्यूज है, तुमने दो बार मैंने देखा आंसर गलत बताया, ठीक है ना। तो तुम्हारा सन वन थोड़ा याद कर लो, ऐसे रहेगा तो बिलीव मानिए सत्रह सौ चौसठ की जगह उन्नीस सौ चौसठ भी ऑप्शन में रहेगा तुम्हारे लिए खास तौर से, समझे ना। चलो बताइए इसका आंसर। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले सत्र की अध्यक्षता किसने की है? आपको पता है कि भारतीय राष्ट्रीय सत्र का यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस का पहला अधिवेशन मुंबई में हुआ था, सिर्फ बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था, ठीक है। और यह अधिवेशन हुआ था अठारह सौ पचासी में, ओके। और उसकी अध्यक्षता की थी व्योमेश चंद्र बनर्जी ने, यानी डब्ल्यू सी बनर्जी ने। गांधी जी ने सिर्फ एक ही बार अध्यक्षता की है उन्नीस सौ चौबीस।
बेलगांव अधिवेशन। अच्छा कोई मुझे बताए ना बेलगांव कहां पड़ता है, बेलगांव किस राज्य में पड़ता है, कोई मुझे बताए बेलगांव किस राज्य में पड़ता है, जल्दी बताइए मुझे, बताओ इसका आंसर। राजा राम मोहन राय के बारे में बताइए, राजा राम मोहन राय, फटाफट बताइए राजा राम मोहन राय के बारे में कौन सा कथन सही है, इसका आंसर दो भाई सब लोग। ओके, थोड़ा एक बार लाइक भी करते रहिए दोस्त, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है ना। तो अगर मैं राजा राम मोहन राय की बात करता हूं, राजा राम मोहन राय की बात करता हूं, सारी की सारी बातें नोट डाउन कर लेना। इनका जन्म कब होता है सर? इनका जन्म होता है 22 मई 1772 में, 1872 में, 1829 नहीं 1772 में, है ना। जन्म कहां पर होता है दोस्त मेरे? बंगाल में होता है। और आपको बता दें इसकी मृत्यु, इनकी मृत्यु 1833 में होती है। 1833 में इनकी मृत्यु लंदन में होती है। और इनकी कोई कब्र पूछे तो वो है ब्रिस्टल। ब्रिस्टल कहां पड़ता है? यूके में पड़ता है, इस बात को याद रखिएगा। अब बहुत सारी बातें हैं बताने के लिए। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी? कहना अकबर द्वितीय ने दी है। अकबर द्वितीय ने राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी है। बोलो भाई, बात सबको क्लियर है ना? ओके, इनके लिए 1815 बड़ा इंपॉर्टेंट है, 1825 बड़ा इंपॉर्टेंट है, 1828 बड़ा इंपॉर्टेंट है और 1829 बड़ा इंपॉर्टेंट। इन चार डेटों में राजा राम मोहन राय ने कुछ ना कुछ काम किया है। ठीक है, मैं बताऊं, 1815 में ध्यान रखना इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना की। आत्मीय सभा की स्थापना 1815, वेदांत कॉलेज 1825, वेदांत कॉलेज, ठीक है। 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना की इन्होंने, ब्रह्म समाज। और जबकि मैं आपको बताऊं 1829 इन्होंने 1829 में सती प्रथा का अंत भी किया, सती प्रथा का अंत, और ये अंत हुआ है लॉर्ड विलियम बेंटिंक के साथ मिलके। ओके, क्लियर है ना? बाकी इन्हें भारती, यहां भारती लिख देना, भारतीय पुनर्जागरण का पिता भी बोला जाता है, आधुनिक भारत का निर्माणकर्ता भी बोला जाता है। और इन्हीं की पुस्तक है गिफ्ट टू मोनोथेनिस, ये भी इसका सही उत्तर है भाई। तो आंसर तो ऑप्शन नंबर सी है। लेकिन राजा राममोहन राय के बारे में ढेर सारी जो मैंने आपको बातें बताई वो सारी की सारी बातें आप लोगों को याद होनी चाहिए भाई। स्क्रीनशॉट ले लीजिए भाई, समझे ना? <laughs> ओके, चलो आगे बढ़ा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, राजा राममोहन राय इंपॉर्टेंट है काफी ज्यादा। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत की रैंकिंग का बताइए कितनी है? ये ये बड़ा चर्चा में रहा था जब ये रैंकिंग निकली थी ना, बहुत सारे लोगों ने बड़ा ही ताना हम लोगों को कसा भी था, और वाकई में कसने वाली बात ही है, है ना। बोलो भाई, तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 116 देशों में आया था। एक सौ तेरह सोलह देशों में भारत की जो रैंक आई थी वो आई थी सिर्फ और सिर्फ 101।
मतलब काफी पीछे था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। लेकिन ये रैंक जो है ना पड़ोसी देशों की भी याद कर लो, ये रैंक नेपाल और बांग्लादेश की अगर पूछी जाए तो इंपॉर्टेंट है, तो नेपाल और बांग्लादेश की ये रैंक बतानी है आपको 76। अगर यही रैंक तुमसे पाकिस्तान की पूछी जाती, पाकिस्तान की बतानी है 92, और यही रैंक अगर तुमसे म्यांमार की पूछी जाती, म्यांमार की बतानी है 71। ओके, तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स 801 रैंक थी 116 देशों में। बताइए राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर दो फटाफट, जल्दी से पढ़िए। ओके, थोड़ा एक बार लाइक भी कर दीजिए जल्दी से, जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया फटाफट जल्दी से एक बार शेयर कर दो दोस्त। बताओ तो सिविल सेवा का जनक किसे बोला जाता है? कहना सिविल सेवा का जनक बोला जाता है कॉर्नवालिस को। कॉर्नवालिस सिविल सेवा का जनक माना जाते हैं, है ना। 21 अप्रैल को सिविल सेवा दिवस मनाया जाता है, 21 अप्रैल को। ओके, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा। हाँ बिल्कुल 21 अप्रैल इसका राइट उत्तर है दोस्त। बताइए विश्व रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है और कब से मनाया जा रहा है, यह भी इसके लिए इंपॉर्टेंट है। रक्तदान दिवस बताइए जल्दी से। हाँ हाँ ओके, थोड़ा एक बार सेशन को लाइक भी करते रहिए दोस्त। जरूर भाई है क्या ना, आप खुद सोच के देखिए, डेली अगर 50 क्वेश्चन मेरे साथ आप सॉल्व करोगे, आपका नॉलेज जो है ना बहुत लेवल तक ऊपर जाएगा। डेली आइए, एक क्लास से काम नहीं चलता, डेली आइए, डेली आइए, बड़ा मजा आएगा दोस्त। हर विश्व रक्तदान दिवस ये 1968 से मनाया जा रहा है और इसको मनाए जाने की घोषणा WHO ने की थी और यह मनाया जाता था रखना 14 जून से। ठीक, तो रक्तदान दिवस 14 जून से मनाया जा रहा है। Option number C. Next question बताइए, 40 नंबर, टोक्यो ओलंपिक में किस देश ने सबसे ज्यादा पदक जीते हैं? बताओ। चलो भाई, इन्होंने सिर्फ और सिर्फ टोक्यो ओलंपिक पूछा है, पैरा ओलंपिक नहीं पूछा। ठीक है, तो सबसे ज्यादा पदक जीते थे यूएस ने। यूएस पहले नंबर पे था, दूसरे नंबर पे था चाइना और तीसरे नंबर पे था अपना जापान। ये तीन टॉप थ्री कंट्री थे जिसने टोक्यो ओलंपिक में सबसे ज्यादा पदक जीते थे। लेकिन भारत का अगर कोई नंबर पूछा जाए तो सर इंडिया का नंबर था 48वां। इन्होंने 1 2 4, मतलब भारत ने रखना एक तुम्हारा गोल्ड जीता था, दो सिल्वर जीते थे और चार तुम्हारे ब्रॉन्ज जीते थे, है ना। अब इन्होंने पूछा क्या है, सबसे ज्यादा पदक किसने जीते? सर अमेरिका ने जीते थे, ऑप्शन नंबर जी बी। मैंने टोक्यो ओलंपिक आपको बताया है, टोक्यो पहला ओलंपिक नहीं बताया, इस बात को याद रखिएगा। ठीक है, पैरा ओलंपिक की बात करेंगे तो चाइना ने सबसे ज्यादा जीता था, याद रखिएगा। बताइए, ये लीजिए कुछ और आपके सामने क्वेश्चन, जल्दी से इनका भी मेरे साथ आंसर दीजिए, बड़ा मजा आएगा ये सारे क्वेश्चन सॉल्व करने से। दिखाई दे रहा भाई सबको?
फटाफट जल्दी से दिखाइए, बताइए, दिखाई दे रहा है सबको? ओके, आंसर दीजिए, बताइए भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस वर्ष में हुई? सारे के सारे क्वेश्चन के आंसर दीजिए फटाफट। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना सर 1935 में हुई है, इस बात को याद रखना। राष्ट्रीयकरण कब हुआ? उन्नीस सौ उनचास में, ठीक है। और राष्ट्रीयकरण के समय आपको गवर्नर जनरल का नाम पूछा जा रहा है, ऐसे यार मजा नहीं आएगा। थोड़ा एक बार सब लोग सेशन को शेयर भी करते रहो दोस्त, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट जल्दी से लाइक भी करते रहिए, समझे ना, है ना, बिल्कुल। तो गवर्नर जो थे राष्ट्रीयकरण के समय वो थे सीडी देशमुख, सीडी देशमुख। और आरबीआई के गवर्नर का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? सर तीन वर्षों का होता है, याद रखिएगा। अरे एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते? वित्त सचिव के, वित्त सचिव के हस्ताक्षर होते। क्लियर है? और आगे बढ़ा जाए, आरबीआई के केंद्रीय केंद्रीय कार्यालय में कौन बैठता है? आरबीआई के गवर्नर बैठते हैं। बैंकिंग रोलपाल लोकपाल योजना की शुरुआत किस बैंक ने की? ऐसा क्वेश्चन आएगा, बैंकिंग लोकपाल योजना की शुरुआत किस बैंक ने की? आंसर जाएगा आरबीआई के साथ। भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? आरबीआई। वर्तमान में भारत के गवर्नर, आरबीआई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। शक्तिकांत दास ये आरबीआई के समय गवर्नर है। हाल ही में थल सेना अध्यक्ष किसे नामित किया? अच्छा, थल सेना अध्यक्ष बने हैं नए मनोज पांडे। मनोज पांडे ध्यान रखना नए थल सेना अध्यक्ष बनाए गए। ओके, इतनी सारी बातों के आंसर भाई सबको पता है कि नहीं पता? ये इंपॉर्टेंट है, आरबीआई इससे ज्यादा सवाल नहीं पूछता है, ठीक है। हाँ, वित्त सचिव बिल्कुल एकदम, फाइनेंस सेक्रेटरी एकदम सही बता रहे दीपा। आप बताओ, पीएम दक्ष पोर्टल ये किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? फटाफट जल्दी बताइए। क्वेश्चन नंबर 41 है, पीएम दक्ष पोर्टल ये किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है और उसके मंत्री का नाम भी बताइए, है ना। तो मंत्री का नाम मैं बाद में बताता हूं, पहले बता दूं, सामाजिक न्याय मंत्रालय ने, सामाजिक न्याय मंत्रालय ने पीएम दक्ष पोर्टल लॉन्च किया है। अरे इसके मंत्री का नाम पूछा जाए, इनके मंत्री का नाम पूछा जाए तो वीरेंद्र कुमार याद रखिएगा, वीरेंद्र कुमार इनके मंत्री का नाम है। आगे बढ़िए, next question, question number 42, a different route success, ये पुस्तक जल्दी से बताइए किसने लिखी है? बताओ। सारे के सारे क्वेश्चन देखो मिड से, आपको मजा ना आए तब बताइएगा। और सारे के सारे क्वेश्चन स्टैंडर्ड लेवल के हैं कि आपको डेफिनेटली कहीं ना कहीं दोस्त मिलेंगे। ओके, विमल जालौन के बारे में याद रखना, इन्होंने अभी हाल में ही पुस्तक लिखी थी इंडियाज स्टोरी, इंडियाज स्टोरी पुस्तक विमल जालौन ने लिखी थी, जो कि आरबीआई के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं, आरबीआई के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं। लेकिन डिफरेंट रूट टू सक्सेस ये लिखी है रमेश नारायण ने, ये लिखी है रमेश नारायण ने, ऑप्शन नंबर ए। मुझे पता था आप सब लोग विमल जालौन दोगे, इसलिए मैंने विमल जालौन का आंसर बता दिया।
इसका आंसर दो। मंगोलिया के सर्वोच्च पुरस्कार the order of pole star किस भारतीय को सम्मानित किया गया? देखो मंगोलिया है, अभी कल मैंने मालदीव बताया था, मालदीव ने अभी स्पोर्ट आइकन का अवार्ड दिया है, मालदीव ने स्पोर्ट आइकन का अवार्ड दिया है सुरेश रैना को, सुरेश रैना को स्पोर्ट आइकन का अवार्ड दिया है। क्लियर है ना? लेकिन मालदीव ने अपना सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार the order of polar star जो दिया है वो आर के संभर वॉल को दिया है, ऑप्शन नंबर डी, है ना। बात मंगोलिया की कर लेते हैं। सर मंगोलिया की राजधानी का नाम है उलान बटोर, उलान बटोर मंगोलिया की राजधानी है, है ना। एशिया का सबसे बड़ा लैंडलॉक कंट्री है, इस बात को याद रखना। तो सबसे बड़ा लैंडलॉक कंट्री मंगोलिया, और मंगोलिया से ही वो आया था कौन? तुम्हारा चंगेज खां। तो चंगेज खां मंगोलिया के ही रहने वाला था, और चंगेज खां के बचपन का नाम पूछा जाए तो तेमुजीन बताना, क्लियर है ना। अच्छा मंगोलिया में एक रेगिस्तान भी है, बड़ा पूछा जाता है। तो मंगोलिया में कोई पूछे कि कौन सा रेगिस्तान है तो तुम्हें कह देना गोबी का मरुस्थल। तो गोबी का मरुस्थल ये दोस्त तुम्हारे मंगोलिया में ही है, चाइना के थोड़ा सा ऊपर पड़ता है दोस्त। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, बताइए इसका आंसर। राजा राम मोहन राय की जयंती कब हुई थी? मैंने राजा राम मोहन राय को इससे पिछले वाले सवाल में पूरा खोल के रख दिया, पूरा खोल के रख दिया। मुझे नहीं लगता कि राजा राम मोहन राय जी के बारे में आगे कुछ बताने की जरूरत है। 22 मई इसका करेक्ट उत्तर है, जाके देख लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, ये लीजिए, ये क्वेश्चन मैं पिछले 2-3 दिनों से सॉल्व आ रहा हूं, लेकिन मैं अलग तरीके से सॉल्व आ रहा हूं और आपसे दोस्त अलग तरीके से पूछा गया है। बताइए बताइए, हाल ही में न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा किस आयोग के अध्यक्ष बनाए गए हैं? थोड़ा अलग तरीके से पूछा गया। मैंने एशिया का बोला है भैया, पूरे विश्व का नहीं बोला। एशिया का सबसे बड़ा वो है मंगोलिया। हाँ बताइए इसका आंसर। तो जो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी और याद रखना इसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में है। मैंने आपको पहले भी कहा था, इसके पहले अध्यक्ष थे Ranganath Mishra. Ranganath Mishra national human right commission के पहले अध्यक्ष थे और इस समय जो अध्यक्ष है उनका नाम है अरुण कुमार। अरुण कुमार जो है वो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के अध्यक्ष है। हालांकि भा, भारत में अंतरराष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर, याद रखना, अंतरराष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस। ओके, आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए। 46 freedom in the world. Okay, freedom in the world India में बताइए किसकी कितनी रैंकिंग है, है ना। तो मैं अगर फ्रीडम इन द वर्ल्ड की बात करता हूं तो भारत की रैंकिंग साल इंडेक्स में तो 67 याद रखिएगा, दो हजार, दो हजार इक्कीस में 67 है और शायद 2020 में 71 के आसपास थी, मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन है, है ना, एक बार आप इसको जरूर देख लीजिएगा। ओके, तो जो फ्रीडम इंडेक्स है उसमें तुम्हारी 67 रैंक है। बोलो भाई, बात सबको क्लियर है ना?
चलो आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर, अच्छा क्वेश्चन से पहले देखो कुछ और पॉइंट मेरे सामने आए, इनको भी हम लोग फटाक से जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं, इसको भी जल्दी से फटाक से सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। अब देखो पॉइंट यहां से स्टार्ट है, ये सारे पॉइंट है, बताइए इन सब के आपको आंसर देने हैं, इन सब के आपको आंसर देने हैं, फटाफट जल्दी से पढ़िए, बताइए। थोड़ा एक बार लाइक भी करते रहिए दोस्त, मैं आपके कमेंट नहीं रीड कर पा रहा हूं। ओके, आप सब मेरी बात सुन पा रहे हैं? थोड़ा मुझे बता दीजिए कमेंट इसमें डिसेबल क्यों हो गया यार। चलो कोई नहीं, मैं क्लास ले लेता हूं, है ना, आपको दिखाई दे रहा होगा। तो देखो हाल ही में फोर्ब्स ने दुनिया का सबसे जो अमीर आदमी में बताया है वो एलोन मस्क को बताया है, ये दुनिया का सबसे अमीर आदमी है। प्रतिवर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? सर सात अप्रैल। ओके, सरस्वती सम्मान अभी हाल में ही ध्यान रखना, सरस्वती सम्मान दिया गया है और आपको उसका आंसर याद होना चाहिए कि सरस्वती सम्मान बताइए किसको दिया गया है, ठीक है। तो राम दरस मिश्रा को याद रखिएगा, राम दरस मिश्रा को अभी हाल में ही सरस्वती सम्मान दिया गया है। आयुष मंत्रालय का योग महोत्सव बताइए कहां से शुरू हुआ है? मैं कमेंट नहीं रीड पर कर पा रहा हूं, फिर भी मैं सारे आंसर दिए दे रहा हूं। तो दिल्ली के लाल किला से याद रखिएगा। नीदरलैंड की यात्रा अभी की थी रामनाथ कोविंद ने, उसके साथ साथ एक और तुर्कमेनिस्तान की भी की थी। उसमें ये जो पीले रंग का ट्यूलिप फूल आया है उसको नाम दिया है इन्होंने मैत्री, याद रखिएगा। चमेली अवार्ड बताइए किसे मिला है? तो चमेली अवार्ड का नाम आपको याद रखना है, थोड़ा भाई कमेंट करते रहिए, है ना। आरिफा जौहरी का नाम याद रखिएगा, ये पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है, आरिफा जौहरी। ओके, चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए सैंतालीस नंबर, भारत का पहला राज्य जो रेबीज मुक्त हो चुका है। तो आपको पता है कि रेबीज में क्या होता है दोस्त, रेबीज में रेबीज में कह सकते हो पानी से डर, या इसको हम लोग हाइड्रोफोबिया के नाम से भी जानते हैं। हाइड्रोफोबिया, सर हाइड्रोफोबिया की खोज किसने की थी? तो कह देना लुइस पाश्चर ने, लुइस पाश्चर ने हाइड्रोफोबिया की खोज की थी। ओके, और गोवा एक ऐसा राज्य है जो हाइड्रोफोबिया यानी रेबीज मुक्त हो चुका है। ऑप्शन नंबर सी सवाल का सही उत्तर होगा। चलो अड़तालीसवां नंबर देखिए, गूगल के किस शहर में डिजिटल रिटेल स्टोर खोला गया है? पहले आप सब लोग मुझे बताओ गूगल शहर की गूगल की स्थापना कब हुई थी? तो कह देना गूगल की स्थापना 4 सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे में हुई थी, है ना। इसका जो सीईओ है उसका नाम है सुंदर पिचई। सुंदर पिचई को अभी हाल में ही एक अवार्ड दिया गया है, और वो अवार्ड तुम्हारा पद्म भूषण। तो पद्म भूषण अवार्ड ये सुंदर पिचई के साथ साथ सत्या नडेला को भी मिला है। लेकिन ये जो फिजिकल रिटेल स्टोर है ना, ये गूगल ने न्यूयॉर्क शहर में खोला है, है ना, अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में, ऑप्शन नंबर डी। ओके देखो भाई मैं आपके कमेंट नहीं रीड कर पा रहा हूँ, लेकिन फिर भी मैं आपके पचास क्वेश्चन कंप्लीट कर दे रहा हूँ। भारत में बताइए सहतूत बांध का निर्माण किस देश में करेगा? ओके तो सहतूत बांध का जो निर्माण है ना, ये भारत अफगानिस्तान में करेगा। अफगानिस्तान में एक नदी पड़ती है काबुल नदी, तो भारत काबुल नदी पर ध्यान रखना सहतूत बांध का निर्माण अफगानिस्तान की मदद अफगानिस्तान में कर रहा है। ऑप्शन नंबर ए सवाल का सही उत्तर होगा। ओके चलो आगे बढ़िए। टोक्यो पैरा ओलंपिक में पदक तालिका में कौन तुम्हारा शीर्ष पर रहा है? अब देखो यहाँ पर पैरा ओलंपिक की बात की जा रही है तो चाइना का नाम लेना, यूके का नाम लेना, फिर यूएस का नाम लेना। चाइना दूसरे नंबर पे यूके, पैरा ओलंपिक की बात हो रही है, फिर यूएस, ये टॉप थ्री कंट्री हैं। ओके और भारत की अगर बात करते हैं तो भारत ने ध्यान रखना यहाँ पर चौबीसवीं रैंक हासिल की है। और भारत के पैरा ओलंपिक में अगर टोटल मेडल की बात करते हैं तो पांच आठ छह याद रखिएगा, मतलब पांच तुम्हारे गोल्ड हैं, पांच तुम्हारे गोल्ड हैं, आठ सिल्वर हैं और छह तुम्हारे ब्रॉन्ज है। टोटल उन्नीस मेडल जीते हैं पैरा ओलंपिक में। ठीक, तो सवाल ये नहीं था, सवाल था कौन तुम्हारा शीर्ष पर है। शीर्ष पर है चाइना, तो पैरा ओलंपिक में चाइना शीर्ष पर है। लेकिन सिर्फ ओलंपिक की बात करना तो यूएस शीर्ष पर है। ओके तो दोस्त मेरे देखो आज के पचास क्वेश्चन खत्म होते हैं और ये पचास क्वेश्चन की पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, योगी फिजिक्स कॉन्सेप्ट। आप इसमें ज्वाइन हो जाइएगा, इसकी पीडीएफ विद सोल्यूशन सहित आपको मिल जाएगी दोस्त। क्लियर है ना? साथ साथ कमेंट करके जरूर मुझे बताइए कि क्लास कैसी लगी, आपको मजा आया नहीं आया, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि ये जीके जीएस की क्लास सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, इसलिए इंपॉर्टेंट होती है। चाहे कोई भी एग्जाम हो, एसएससी का एग्जाम हो, रेलवे का एग्जाम हो, सुपर टेट हो, यूपी टेट हो, आपके जीके जीएस पूछे। मेरे साथ पढ़िए, लगाइए सवाल को, ट्राई कीजिए कि आप कितने कर पा रहे हो। ओके चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much. मजा आए तो।